Hello student, once again I am here with you and this is your GK session. Previous GK session में मैंने आपको flowers name कराए थे. हमने different flowers देखे और साथी साथ उनके names भी जाने. आज हम करेंगे हमारा remaining part, practice time. Page number 56, match the flowers with their name. आपको देखे पेज़ पर कुछ flowers दिख रहे हैं और साथी यहाँ पर middle में उनके names हैं. आपको correct flowers से उनकी correct name को match करना है. सबसे पहले है rose. तो देखे शर्च कीज़े rose flower कहाँ पर है, क्या आपको दिख रहा है? यहाँ, मेरे right hand side पर सबसे last में यह जो flower है, बताईए इसका नाम क्या है? यह है rose. तो इसे इस तरीके से rose से match कर दीजे. हमारा second flower name है morning glory. पताईए कौन सा flower है morning glory. क्या आपको दिख रहा है? यहाँ, हमारे left hand side पर जो first flower है, इसका नाम है morning glory. तो इसे इस तरीके से match कर दीजे. देखते हैं, अब third, कौन सा flower है? थर्ड पर है sun flower. बताईए कौन सा है sun flower? क्या यह sun flower है? नो, क्या यह sun flower है? नो, is this sun flower? नो, is this sun flower? नो, is this sun flower? यहाईस, इस इस sun flower. तो इसे sun flower से, इस तरीके से match कर दीजे. नेक्स्ट नेम है lotus. बताईए कौन सा flower है lotus? इस दिस lotus? नो, is this lotus? नो, is this lotus? नो, इस इस lotus. तो इसे इस तरीके से lotus flower से match कर दीजे. फिफ्ट नम्बर पे है tulip. बताईए कौन सा flower का नाम tulip है? इस दिस tulip? इस दिस tulip? नो, is this tulip? यह, इस इस tulip flower. तो इसे इस तरीके से, इसके correct नेम से match कर दीजे. यह है tulip. नेक्स्ट है orchid. क्या यह orchid flower है? नो, क्या यह orchid है? नो, पताईए कौन सा flower orchid है? येस, राइट एंड साइड पर first flower. यह है orchid. तो इसे, इसके सभी flower से match कर दीजे. और लास्ट है, हिबिसकस. क्या यह हिबिसकस है? येस, यह है हिबिसकस. तो इसे, इस तरीके से आपको match करना है. आप बात करते हैं, आपकी activity की. पेज नमबर 57. ट्रेस एंड कलर दफ फ्लार्स ब्यूटिफुली. आपको यहाँ पर कुछ फ्लार्स को दिख रहे हैं, जिने आपको ट्रेस करना है. और इस तरीके से आप उन्हें ट्रेस करके complete कीजिए. और उसके बाद इसमें आपको ब्यूटिफुल कलर फिल करने हैं, और इसे और भी प्रिटी बनाना है. इस तरीके से आप ट्रेसिंग complete करिए और साथ ही साथ इसमें कलर फिल करने हैं. और अब बात करते हैं एक और activity की. So students, I hope आप सबने 5-8 फ्लार्स नेम लर्न करनी होंगे. जैसा कि मैंने आपको प्रिवेस वीडियो में कहा था, तो आपको एक से दो मिनट की वीडियो बनानी है with your introduction जिसमें आप फ्लार्स नेम सुनाएंगे. पर सबसे पहले ध्यान रखिएगा आप उसमें पहले अपना इंट्रोडक्शन ने, उसके बाद आप सारे फ्लार्स नेम सुनाएंगे. जैसे कि लाइक, रोस, कौन-कौन से फ्लार्स हमारे आसपास होते हैं, लोटस, ट्यूलिप, सन फ्लार, और्केट, हिबिसकस, मौर्निंग ग्लोरी, एट्सेक्टरा, तो ये था आपका होंबग, हम फिर मिलेंगे, बाबाई, विल मीट अगेन.